सो हे वाट्सप गाईज स्वागत सभी नई वीडियो में आज की इस वीडियो में बात कने वाले Microsoft के एक और नए चैलेंज के बारे में तो यह जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि मैंने प्रिविएसली एक वीडियो बनाई थी Microsoft के सही एक चैलेंज पर जिसमें जिन लोगों ने भी पार्टिसपेट करा था और उस इवेंट को कम्प्रीट करा था उन्हें मिला था Microsoft का Free Certification Voucher 100% Certification Voucher था यह यानि आपको दस जार रुपी के Certification बिल्कुल इसमें काफसे लोगों ने पार्टिसपेट भी करा था यह जो था यह चला था एक महीने तक और 1400 लोगों ने देखा था उन मेंसे बहुत सारे लोगों को मेरे कॉंटेट में जो है Certificate मेले थे और काफसे लोगों ने अभी तक Certificate Claim भी कर ली है Certificate Claim करने का टाइम भी काफी लंबा है यानि हम September तक जो यह इस voucher का यूज कर सकते थे काफसे लोगों के रिक्वेस्टे के भी हा और कोई ऐसे इवेंट है Microsoft का और कोई अपडेट है ऐसी ही इवेंट की तो चलो आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टन चीज़े चैनल पने और चनल की इस वेबसाइट पर यहां पर आपको देखने को मिल रहा है कि Microsoft Learn Student Hub यह आपको उफर करते हैं काफ सही टेकनिकल नौलिज के साथ-साथ-चेंजिंग वर्ल्ड वह भी आर्टिविशन इंटेलिजेंस में और उससे भी ज़्यादा बियॉंड जाकर fundamentals of AI के अंदर explore करने की update रहने की advancement and practicing AI enabled programming skills बात कर लेते हैं कि कैसे आप जो एक लेम कर सकते हैं अज़र के student benefits को बात कर लेते हैं तो यह इसके अंदर Microsoft आपके लिए Microsoft learn AI skills challenge, join the Microsoft learn AI skills challenge के अंदर आपको देखने को मिल रहे हैं काफसारी events कैसे join करना है कैसे restriction करना है पूरा में समझाओंगा पहले समझ लेते हैं गेम का मतलब क्या है इसके अंदर को क्या क्या मिलने वाला है इनका join the Microsoft learn AI challenge दाने का एक ही motive है कि आप learn कर सको develop कर सको AI skills को वह भी Microsoft learn AI skills challenge के यूज़ करकर चैलेंज जो 17 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है अब बात कर लेते हैं कैसे आप समें participate करोगे वेबसाइट के लिंक आपको description में मिल जाएगी normal आपको यहां पर आना है याली website पर आना है यहां पर आपको देखने को मिल रहा है यह event चलेगा 17 जुलाई से अगस 14 तक ठीक है यानि पोरवा एक महीना चलने वाला ही है event event का नाम Microsoft learn AI skill challenge है ठीक है बात कर लेते हैं इसके अंदर को क्या क्या मिलेगा तो इसके अंदर आपको जो है आपके लिए AI training के contents का आप जाने Microsoft products and services जो आपको help करेगी AI के अंदर का सही चीज़े सीखने के लिए और अगर आप एक बार यह challenge को complete करते हो तो आपको मिलेगा Microsoft learn AI skill challenge का badge और उसी के साथ certifications of completion and more ठीक है और भी जादे rules इधर दिये हुए आप पढ़ सकते हो अभी बात कर लेते हैं और क्या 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 आपको देखने को मिलने वाला है तो यह जो आजके time पर काफ की जादे grow हो रही है काफ सारी communities, local region और यह सारे जो इसका use कर रहे हैं इसकी demand भी काफ ज़दे बढ़ मार्केट के अंदर professionally बात कर लेते हैं आप यह सीख कर काफ सारे जो है अपने business के अंदर या आप जो भूल सकते अपने professional career के अंदर जो ए ग्रोथ पा सकते हो important reminder यहाँ पर यह है कि आपके पास जो चार challenges रहेंगे उसके अंदर से आप किसी भी एक challenge को complete करोगे 14 अगस से पहले तो आपको मिलने आला है batch of certification of completion ठीक है आपका जो mail है वो आपको deliver कर दिया जाएगा यानि आपको certificate है वो आपको deliver कर दिया जाएगा आपके respected mail में आपको कैसे मिलेगा और अब कैसे relation करना है क्या क्या event उसके बारे में बात कर लेते हैं नीचे स्क्रोल करोगे तो यह चार event आपको देखने को मिल रहे है सबसे पहले machine learning challenge है जिसके दर आपको machine learning के core concept और artificial intelligence और many modern services के बारे में बताया जाएगा आपको सिखाया जाएगा कैसे आप learn कर सकते हो publish कर सकते हो model को यह सब बताया जाएगा without writing का code ठीक है यह Microsoft की services का use करके possible हो सकता है तो यह आपको इस वाले course के इंदे बताया जाएगा दना आपको second course देखने को मिल रहा है machine learning operations ml oops challenge का इसके इंदर आपको देखने को मिल रहा है applications of DevOps के principles कैसे आप यूज करते हो machine learning project के अंदर कैसे apply करोगे कैसे implement करोगे source control करोगे automation करोगे CICD pipelines के use करोगे और एक build करोगे end-to-end ml oops solution को using python to train the model and see the machine learning model ठीग है से मैंसी cognitive service challenge हो है इसमें आपको काफी सीखने को मिलेगी AIC related and AI builder challenge हो है आपको सीखने को मिलेगा इसके अंदर AI के बारे में काफी सारा बात कर लेते हैं तीनो चारो जीतने भी जो course दिये हुए आपको इन में से आपको कोई भी एक course को complete करना है and आप eligible हो जोगे certifications के लिए बात कर लेते हैं कैसे आपको enroll करना है तो आप अपने हिसाब से कोई भी course को choose कर लो मानलो मुझे यह AI builder challenge काफी अच्छा लग रहा है go to challenge पर मैंने click कर दिया go to challenge पर click करोगे तन अंदर आपको content देखने को मिल जाए AI builder जो है यह model आपको explain करते हैं कैसे आप power apps का power automation का use करेंगे और आपको learn कराएगा यह कि कैसे आप topic create कर सकते customer entity variable and extract कर सकते store information को bought के थूँ ठीक है तो यह साई चीज आपको देखने को मिलने वाली है बात करते challenge start कब से होने वाला है तो बारा दिन बाद यह challenge start हो जाएगा आपको कैसे participate करना है यह मैं आपको समझा देता हूँ तो यह register now पर आपको normally इधर click कर देना है I read and agree पर click करके continue पर आपको जोई इस पर click कर देना है तो आपको basic सा form मिलेगा या बोल सकते हो आपको sign in करने को option देगा तो आप अपने respective google account sign in कर सकते हो मेरा already sign in है तो आपको देख रहा होगा यह मेरी profile है तो आपको मैं recommend करूँगा कि Microsoft के account से नहीं आप अपने respective Gmail account से sign in करिएगा क्योंकि उसी पर आपको mail आएगा अगर आप Microsoft पर कर लेंगा यह जो है कुछ रीजन में prohibited है यानि यहां पर आपको नहीं मिलने आले है तो यहार इसमें कॉंचे-कॉंचे रीजन है North Korea, Sudan, Syria, region of Crimea, Russia and where to be prohibited ठीक है आगे हम बात कर ले तो इसके अंदर आपको यह चार चैलेंज देखने को मिलने हाले और participants must complete all learning modules at least one challenge below ठीक है जर इसके अंदर जो भी एक challenge है इसके अंदर कवसरी modules रहेगी तो आपको एक module नलब एक challenge की सारी module को जो एक हतम करना है तभी आप eligible उपाऊगे certification of completion के लिए ठीक ह एन यह Microsoft के दरफ से ही आपको provide करा जाएगा बात कर लेते हैं आपको 14 अगस से पहले पहले करना है तभी आप eligible उपाऊगे batch और certifications के लिए और आपको जो है आगे और इसी ही चीज़े देखने को मिलने हो लिए frequently asked question में बात करे तो यह challenge कब तक रहन होने वाल है अगेन वही 17 जोलाई से start होगा and 14 अगस को खतम हो जाएगा दिन second बात करते हैं कि challenge work कैसे कर रहा है तो चार challenge है एक challenge में किसी में आप participate करके पूरा module खतम कर सकते हो and then आप eligible हो जाओगे अपने certifications के लिए still कोई question रहता है मन में कोई doubt रहता है तो इनका official rule पर जाके जो आप check out कर लेना इस लग रही है मैं चैनल के तो यह चैनल परने हो चैनल सस्क्राइब कर लेना हम काफी close अपने 5K के target से तो तुरण सस्क्राइब कर दो and comment कर आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है ना आप क्या और इसी वीडियो देखना चाहते हो जो आपको benefit करे आपके future के लिए आपको job ready करे सो यार इस वीडियो में इतना ही मिलता है अगली वीडियो में तब तक के लिए good bye